आज हम एक ऐसी कहानी पर चर्चा करने जा रहे हैं जिसके लेखक राजनीति और साहित्य के माध्यम से समाज सेवा करके कीर्तिमान स्थापित किया। साहित्य, समाज और राजनीति से संबंध रखने वाले कथाकार श्री विद्यासागर नौटियाल जी। विद्यासागर नौटियाल का जन्म 29 सितंबर 1933 को उत्तर भारत की एक पहाड़ी जो रियासत है टिहरी गढ़वाल, वहाँ भागीरथी के तट पर माली देवल गांव में राजगुरु परिवार में हुआ था। विद्यासागर की जो प्रारंभिक शिक्षा है वह घर पर ही हुई, क्योंकि उनके पिता श्री नारायण दत्त रियासत से दूर विद्यालय विहीन वन में वन के अधिकारी थे। नौटियाल जी की माँ का नाम श्रीमती रत्ना नौटियाल था, जो अत्यंत साध्वी और संवेदनशील महिला थी। श्री विद्यासागर नौटियाल ने high school Pratap inter college Tehri से किया, इंटर डीएवी देहरादून से किया, बीए और एलएलबी भी उन्होंने देहरादून से किया। काशी हिंदू विश्वविद्यालय से नौटियाल जी ने अंग्रेजी विषय में एमए किया। तेरह वर्ष की उम्र में गढ़वाल में राजशाही और सामंतवाद विरोधी आंदोलन में हमारे नौटियाल साहब जो हैं वे शामिल हो गए। बचपन से ही क्रांतिकारी स्वभाव के थे, परिणाम स्वरूप उन्हें जेल भी जाना पड़ा। ऑल इंडिया स्टूडेंट फेडरेशन के राष्ट्रीय अध्यक्ष भी रहे। सन उन्नीस सौ तिरपन व सन उन्नीस सौ सत्तावन में बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में छात्र संसद के प्रधानमंत्री रहे। कम्युनिस्ट पार्टी से उत्तर प्रदेश के देवप्रयाग क्षेत्र से विधानसभा के सदस्य भी रहे। नौटियाल जी ने अमेरिका, यूरोप और सोवियत संघ की अनेक यात्राएं की।
उन्नीस सौ सैंतालीस से निरंतर श्री नौटियाल जी का लेखन जारी रहा। 18 फरवरी सन 2012 को शनिवार को बंगलुरु अस्पताल में आपका निधन हो गया। आपने उपन्यास, कहानी और आत्मकथा के माध्यम से हिंदी साहित्य की भरपूर सेवा की है। आपके उपन्यासों में उलझे रिश्ते बहुत प्रसिद्ध उपन्यास है, भीम अकेला, सूरज सबका है, उत्तर बयां है, झुंड से बिछुड़ा, यमुना के बागी बेटे और कहानी संकलन में सर्वाधिक जो प्रसिद्ध कहानी हुई इनकी सुच्ची डोर, मूक बलिदान, टिहरी की कहानियाँ और दस प्रतिनिधि कहानियाँ, आत्मकथ्य मोहन गाता जाएगा बहुत प्रसिद्ध हुआ हिंदी संसार में। और इनकी इस तरह की प्रशंसनीय सेवा को देखकर, परिणाम मूलक सेवा को देखकर इन्हें श्रीलाल शुक्ल सम्मान, पहल सम्मान और अखिल भारतीय वीर सिंह देव सम्मान जो मध्य प्रदेश साहित्य परिषद द्वारा प्रदान किया गया। राजनीति और लेखन दोनों को अपने सिद्धांतों और मूल्यों की कसौटी पर परखने वाले श्री नौटियाल सामाजिक विषमताओं से लड़ना मुख्य चुनौती मानते हैं। हेमिंग्वे को अपना कथा गुरु मानने वाले नौटियाल जी अपनी शैली के अनूठे रचनाकार माने जाते हैं। नौटियाल जी में प्रेमचंद की यथार्थवादी परंपरा के दर्शन होते हैं, उसमें उनका सार्थक विस्तार दृष्टिगोचर होता है। आपकी कहानियों में पहाड़ की औरतों का दुख, इच्छाएं, एकाकीपन की तस्वीर है जो अन्यत्र दुर्लभ है। वास्तव में पहाड़ के जन जीवन को, पहाड़ के जीवन संघर्ष को यदि समझना है तो नौटियाल जी की रचनाओं को पढ़ना होगा, उन्हें समझना होगा। हिंदी के शीर्ष कथाकारों में अपनी अनूठी शैली के कारण नौटियाल जी हमेशा स्मरणीय रहेंगे। आपकी रचनाएं हिंदी साहित्य की अमूल्य निधि हैं।
विद्यासागर नौटियाल की कहानी माटी वाली, जिस पर चर्चा करने के पूर्व हम समझ लें कि ये कहानी है क्या, कहानी के तत्व कौन-कौन से हैं, कहानी का विकास कैसे हुआ। तो आइए पहले हम समझते हैं कहानी की अवधारणा को। कहानी जीवन की प्रतिच्छाया है। साहित्य की सभी विधाओं में कहानी सबसे पुरानी विधा है। जनजीवन में सबसे अधिक लोकप्रिय विधा है, क्योंकि अवस्था के साथ कहानी के विषय में परिवर्तन होता रहता है। कहानी के माध्यम से जहां एक ओर मनोरंजन होता है, वहीं दूसरी ओर ज्ञानवर्धन भी स्वाभाविक रूप से होता रहता है। कथा सम्राट मुंशी प्रेमचंद का मानना है कि कहानी ऐसा उद्यान नहीं है जिसमें भांति-भांति के फूल और बेलें सजी हुई हैं, बल्कि वह एक ऐसा बगीचा है जिसमें एक ही गमले का जो माधुर्य है, सौरभ है, अपने समुन्नत रूप में दृष्टिगोचर होता है। प्राचीन काल में इसे कथा, आख्यायिका, गल्प आदि कहा जाता रहा है। आधुनिक काल में इसे कहानी ही कहा जाता है। पहले कहानी का उद्देश्य उपदेश देना और मनोरंजन करना माना जाता था। आज इसका लक्ष्य मानव जीवन की विविध समस्याओं और संवेदनाओं को व्यक्त करना है। कहानी न किसी सत्य का उद्घाटन करती है, बल्कि कहानी जीवन का एक खंड चित्र होती है। अब हम देख लें कि कहानी के तत्व क्या-क्या हैं। कहानी के छह तत्व माने जाते हैं। पहला है कथानक, दूसरा है कथोपकथन, तीसरा है पात्र एवं चरित्र चित्रण, चौथा है वातावरण और पांचवा है भाषा शैली और छठवां है उद्देश्य। कथा वस्तु या कथानक। कथा वस्तु कहानी का प्राण है। कथा वस्तु संक्षिप्त कहानीकार की मूल संवेदना के अनुरूप होनी चाहिए। कथा वस्तु ऐसी हो जिसके प्रति पाठक की उत्सुकता बनी रहे। कथा वस्तु स्वाभाविक होनी चाहिए। अब दूसरा है कथोपकथन, वार्तालाप। कथा वस्तु एवं चरित्र के विकास में सहायक होता है कथोपकथन। संक्षिप्त एवं प्रभावी होना चाहिए। कथोपकथन कहानी में नाटकीयता उत्पन्न करने में सहायक होते हैं। तीसरा है पात्र एवं चरित्र चित्रण। यह कहानी का महत्वपूर्ण अंग है। पात्र एवं उनका चरित्र कहानी को विस्तार देने में सहायक होते हैं और कहानी को उद्देश्य तक पहुंचाते हैं। कौन? पात्र एवं चरित्र चित्रण।
चौथा है देश काल वातावरण। भाव प्रधान कहानियों में प्रकृति के सजीव एवं संवेदनशील वातावरण की अपेक्षा होती है, सृष्टि की जाती है। वातावरण पात्रों की मनोस्थिति के अनुकूल होना चाहिए। पांचवा तत्व है कहानी का भाषा शैली। भाषा कई प्रकार की हो सकती है, जैसे संस्कृत गर्भित है, भाषा सहज हो, सरल हो, आंचलिक हो, सामान्य बोलचाल की भाषा हो, लाक्षणिक प्रयोगों से युक्त हो, तब कथा का विस्तार और कथा जो है, कहानी जो है, प्रभावी बनती है। शैली, जहाँ तक शैली का प्रश्न है, शैली सरल और सुबोध होनी चाहिए, सरस होनी चाहिए, प्रभावपूर्ण होनी चाहिए। मुहावरों और लोकोक्तियों का प्रयोग शैली को सजीवता प्रदान करते हैं। उद्देश्य, साहित्य की कोई भी विधा हो, चाहे कहानी हो, चाहे नाटक हो, चाहे उपन्यास हो, कविता हो, रेखा चित्र हो, रिपोर्ताज हो, एक उद्देश्य को लेकर के लिखा जाता है। अगर उसमें संदेश नहीं है, उद्देश्य नहीं है, तो वह साहित्य निरर्थक माना जाता है। इसी प्रकार से कहानी को उद्देश्यपूर्ण होना चाहिए। कहानी किसी उद्देश्य विशेष को लेकर चलती है। जीवन के प्रति आस्था उत्पन्न करना कहानी का प्रमुख उद्देश्य होता है। नैतिक और मानव मूल्यों की प्रतिस्थापना कहानी का उद्देश्य होना चाहिए। अब हम थोड़ा प्रकार भी जान लें कि कहानी कितने प्रकार की होती है। तो कहानियाँ जो हैं कई तरह की होती हैं, जैसे घटना प्रधान कहानी जिसमें घटनाओं का उल्लेख होता है, जैसे चरित्र प्रधान कहानी, किसी चरित्र के माध्यम से हम अपना संदेश देते हैं। भाव प्रधान, ऐतिहासिक और साहसिक कहानियाँ, इस तरह से अनेक प्रकार की कहानी के रूप होते हैं। अब विकास पर देखें, वास्तव में पुरातन काल से दंत कथाओं के रूप में ये जो कहानियां हैं प्रचलित रहीं। जो पढ़े लिखे लोग नहीं थे वे लोक लोक कथाओं के माध्यम से, दंत कथाओं के माध्यम से पुरातन से चली आ रही कहानियों को सुनाया करते थे। धीरे धीरे शिक्षा का विकास हुआ, लोग पढ़ने लिखने लगे। उस समय संस्कृत में अनेक कथाएँ थीं, उनका हिंदी अनुवाद हुआ और बहुत सारा कथा साहित्य हम लोगों के सामने आया। लेकिन जो यथार्थ जिसे कहानी कहा जाता है, यद्यप कहते तो यही हैं कि आज की जो कहानी है ये पाश्चात्य की देन है। तो अगर हम कहानी के विकास पर चर्चा करें तो कहानी का के विकास में पहला युग जो आता है वो प्रसाद युग है, जयशंकर प्रसाद जी का। तो जयशंकर प्रसाद, विश्वंभर नाथ शर्मा कौशिक, चतुरसेन शास्त्री और पंडित चंद्रधर शर्मा गुलेरी आदि अनेक ऐसे कथाकार हुए जिनकी कहानियाँ अजर अमर बन गईं। जैसे पंडित चंद्रधर शर्मा गुलेरी की कहानी ले लें, उसने कहा था, पंडित चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने अपने जीवन काल में मात्र तीन कहानियों कहानियाँ लिखी, एक सुखमय जीवन, बुद्धू का कांटा और उसने कहा था। उसने कहा था कहानी विश्व प्रसिद्ध हो गई। इसके बाद आता है प्रेमचंद युग। प्रेमचंद को कथा सम्राट कहा जाता है। उन्होंने अनेक उपन्यास, अनेक कहा, तीन सौ से अधिक कहानियाँ लिखकर कीर्तिमान स्थापित किया। तो प्रेमचंद के युग में उनके आसपास प्रेमचंद, सुदर्शन, पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी, ये पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी हमारे छत्तीसगढ़ के थे, राजनांदगांव के, वृंदावन लाल वर्मा, इलाचंद जोशी आदि अनेक कथाकारों ने हिंदी साहित्य की भरपूर सेवा की है अपनी कहानियों के माध्यम से। इसके बाद आता है प्रेमचंद्रोत्तर युग, प्रेमचंद के बाद जैसे यशपाल जी हुए, राहुल सांकृत्यायन, रांगेय राघव और अमृतलाल नागर, उपेंद्र नाथ अश्क आदि जैसे रचनाकारों ने प्रेमचंद के बाद इतना उत्कृष्ट कथा साहित्य दिया जो हिंदी साहित्य में अजर और अमर हो गया, जिसे कालजयी साहित्य कहा जाता है। इसके बाद आता है नई कहानी, समकालीन कहानी। तो उसे नई कहानी भी कहते हैं, समकालीन कहानी भी कहते हैं। तो इसमें रचनाकारों में जैसे डॉक्टर धर्मवीर भारती, ये उपन्यासकार भी थे, कमलेश्वर जो सारिका के संपादक थे, मोहन राकेश जो नाटककार भी थे और कथाकार भी थे, आषाढ़ का एक दिन नाटक इनका विश्व प्रसिद्ध है, और विद्यासागर नौटियाल, शशि प्रभा शास्त्री, पानू खोलिया, ममता कालिया, और उषा प्रियंवदा, कृष्णा सोबती, राजेश जोशी, मन्नू भंडारी आदि ने नई कहानी के माध्यम से, समकालीन कहानी के माध्यम से साहित्य की अभूतपूर्व सेवा की है। हिंदी की प्रथम कहानी टोकरी भर मिट्टी जो छत्तीसगढ़ में लिखी गई, यह हिंदी की प्रथम कहानी मानी जाती है, जिसे लिखा था माधवराव सप्रे जी ने। कुछ लेखक, कुछ रचनाकार और कुछ विद्वान समालोचक किशोरी लाल गोस्वामी जी की कहानी जो इंदुमती है उसको हिंदी की पहली कहानी मानते हैं। अब आइए चर्चा करते हैं विद्याशंकर नौटियाल की कहानी माटी वाला पर। इस कहानी में विस्थापन की समस्या से उपजी पीड़ा को प्रभावशाली ढंग से बताया गया है। कहानी का कथानक देखें, सारांश। टिहरी में भागीरथी नदी के तट पर बहुत बड़ा बांध बना है, जिसमें पूरा टिहरी शहर जो है और उसके आसपास के अनेक गांव डूब गए हैं। पहले जो लोग अपने घरों और व्यापारों से जुड़े थे, उनके सामने अचानक विस्थापित होने का संकट उपस्थित हो गया। माटी वाली कहानी इसी विस्थापन की समस्या से जुड़ी हुई है। इस कहानी में प्रमुख पात्र हैं बूढ़ी माटी वाली और मकान मलकिन, और गौण पात्र हैं माटी वाली के का बूढ़ा पति, कुछ अधिकारी कर्मचारी। बूढ़ी माटी वाली पूरे टिहरी शहर में घर घर लाल मिट्टी बांटा करती थी, उसी से उसका जीवन चलता है। घरों में लिपाई पुताई में लाल मिट्टी काम आती है। एक पुराने कपड़े की गोल गद्दी सिर पर रखकर उस पर मिट्टी का कनस्तर रखे हुए वह घर घर जाकर मिट्टी बेचती है। उसे सारे शहर के लोग माटी वाली के नाम से जानते हैं। उसे सारे शहर के लोग माटी वाली के नाम से जानते हैं। एक दिन माटी वाली एक घर में पहुंचती है तो मकान मलकिन ने उसे दो रोटियां दिया। माटी वाली ने उसमें से एक रोटी अपने सिर पर रखे कपड़े में बांध कर लपेट ली।
तब तक मालकिन चाय लेकर आ गई। पीतल के पुराने गिलास में माटी वाली फूंक फूंक कर चाय सुड़कने लगी। माटी वाली ने मालकिन से कहा कि पूरे बाजार में अब किसी के पास ऐसी पुरानी चीज़ें नहीं रह गई हैं। इस तरह से पीतल की गिलास देखने को नहीं मिलती। जिस पर मालकिन ने कहा, यह पुरखों की निशानी है। न जाने किन कष्टों के साथ पेट काट काट कर उन्होंने इसे खरीदा होगा। अब लोग इसकी कदर नहीं करते। चर्चा के दौरान मालकिन ने आगे कहा कि अपनी चीज़ का जो मोह है बहुत बुरा होता है और टिहरी का मोह भी ऐसा ही है। तब माटी वाली ने कहा कि जिनके पास कोई ज़मीन या संपत्ति है उन्हें ठिकाना मिल ही जाता है, लेकिन मुझ जैसी बेघर वाली का क्या होगा, क्योंकि वहाँ बांध बन गया है, सबको वहाँ से विस्थापित होना है, छोड़ छोड़ करके कहीं जा कर के बसना है। उस दिन माटी वाली दो तीन घरों में मिट्टी पहुंचाकर प्राप्त रोटी को लपेट कर अपने घर की ओर चल दी। वह रोटियां अपने बूढ़े पति के लिए लाया करती थी। वह रोज इसी आस में बैठा रहता था कि हमारी पत्नी जो है वह रोटियां लेकर आएगी, तब मैं भोजन करूंगा। आज वह उसके लिए प्याज भी खरीद कर लाई थी कि कूट कूट कर रोटी के साथ दे देगी। घर पहुंची तो पाया कि उसका बूढ़ा पति जो है वह मर चुका है। कुछ दिन बीतने के बाद टिहरी बांध से उखड़े लोगों को बसाने वाले साहब ने माटी वाली से पूछा कि वो जहां रहती है वहां का प्रमाण पत्र लेकर के आए, परंतु उसके पास ऐसा कोई प्रमाण पत्र नहीं था। वह तो सारी जिंदगी माटा खाने से जुड़ी रही। माटा खान से माटी खोदकर लाल मिट्टी बेचती रही और माटा का माटा खान का भी उसके पास कोई कागज नहीं था। ऐसे में उसे सरकारी मदद नहीं मिली। टिहरी बांध भरने लगा। लोग अफरा तफरी में घर छोड़कर भागने लगे। निचले भाग में बने शमशान पहले ही डूबने लगे। माटी वाली मानसिक आघात से विक्षिप्त सी हो चली थी। अपनी झोपड़ी के बाहर वह कह रही थी, गरीब आदमी का शमशान नहीं उजाड़ना चाहिए, किसी गरीब आदमी का शमशान नहीं उजाड़ना चाहिए।
यह कहानी विस्थापित लोगों की समस्या से उत्पन्न हुई मर्म स्पर्शी पीड़ा को व्यक्त करती है। अपनी जीविका चलाने के लिए वृद्धा घर घर माटी पहुँचाने का काम करती है, जो एक गरीब की संवेदनशीलता को दर्शाती है। पति की मृत्यु से वह जितनी दुखी नहीं हुई, उतनी पीड़ा इस जवाब से हुई, बुढ़िया मुझे जमीन का कागज चाहिए, रोजी का प्रमाण पत्र नहीं, रोजी का कागज नहीं। कहानी इस तरह से यह कथा का सारांश है। अब प्रश्न यह उठता है कि माटी वाली के बिना टिहरी शहर के कई घरों में चूल्हों तक का जलना क्यों मुश्किल हो जाता था। जिस दिन माटी वाली लाल मिट्टी घरों में नहीं पहुंचाती थी, उस दिन चूल्हों की सफाई नहीं होती थी, लिपाई पोताई नहीं होती थी। तो टिहरी, टिहरी शहर में लोग लाल मिट्टी से चूल्हों की सफाई, लिपाई और पुताई का कार्य करते थे, क्योंकि वहाँ की मिट्टी रेतीली थी। माटा खान शहर से दूर था और वहाँ से लाल मिट्टी लानी होती थी। यह कार्य अपनी जीविका चलाने के लिए माटी वाली करती थी। इस कार्य को करने वाला उस क्षेत्र में दूसरा कोई नहीं था। इसलिए यह कहा जाता है कि माटी वाले के बिना टिहरी शहर के कई घरों में चूल्हे तक जलना मुश्किल हो जाता था। माटी वाली, अब देखिए एक प्रश्न और उठता है, माटी वाली एक रोटी छिपा लेती है और छिपा करके रोज वो घर लाती है, उसकी किस मन स्थिति को का संकेत है ये? तो माटी वाली का एक रोटी छिपा देना उसकी गरीबी, मजदूरी और व्यवस्था को प्रकट करता है। घर की मालकिन ने पीतल के गिलासों तक अभी तक संभाल कर रखा था। अभी चर्चा के दौरान मैंने आपसे बताया कि पीतल की जो गिलास है वह उसके पुरखों की निशानी है, जो मकान मलकिन है। तो घर की मकान मलकिन ने पीतल के गिलासों को पूर्वजों की विरासत मानकर संभाल कर रखा था। वे उसे पुरखों की गाढ़ी कमाई से पेट काट कर बनाया हुआ मानती हैं, जिसमें पुरखों की मेहनत और यादें समाई हुई हैं। इसीलिए उन्हें पूर्वजों की विरासत से विशेष लगाव था। इस प्रकार विद्यासागर नौटियाल ने कहानी माटी वाली में विस्थापन की समस्या से उपजी पीड़ा व प्रताड़ना को प्रभावशाली ढंग से प्रस्तुत किया है। वह वृद्धा जो है, गरीबी में संघर्ष करते हुए अपनी संवेदनशीलता का परिचय पूरी कहानी में देती है। साथ ही गृहस्थी के बोध और बोझ को भी समझती है। यह उसका चरित्रांकन भी है। पति की मृत्यु उस संघर्षशील वृद्ध महिला को उतना नहीं तोड़ती जितना यह जवाब कि बुढ़िया मुझे जमीन का कागज चाहिए, रोजी का नहीं, और बांध बनने के बाद मैं खाऊंगी क्या साहब, और बांध बनने के बाद मैं खाऊंगी क्या साहब। यह जो वाक्य है बहुत ही संवेदनशील है, जो पाठक को हिलाकर रख देता है। पूरी कहानी में यह मार्मिकता अपने चरम रूप से दिखाई देती है, जो संवेदनशील मन को कचोटने वाली है। जब वह कर्मशील वृद्ध महिला कहती है कि गरीब आदमी का शमशान नहीं उजाड़ना चाहिए साहब, तो आदमी सुन करके कहानी में उसे पढ़कर वह हिल जाता है, करुणा से भर जाता है। बच्चों, आपके पाठ के अंत में कुछ व्याकरण है जिसमें उपसर्ग और प्रत्यय की जानकारी दी गई है, खासकर प्रत्यय की जानकारी दी गई है, तो निश्चित रूप से आपने उपसर्ग पढ़ा होगा, और अगर आपने उपसर्ग पढ़ा है तो उसी से जुड़ा हुआ प्रत्यय है, आपको इसकी जानकारी होगी। फिर भी हम पुनरावृत्ति कर रहे हैं इसकी कि उपसर्ग और प्रत्यय क्या है। उपसर्ग उस शब्दांश या अव्यय को कहते हैं जो किसी शब्द के पहले आकर उसका विशेष अर्थ प्रकट करता है। यह दो शब्दों के योग से बना है। उप अर्थात समीप और सर्ग का अर्थ है सृष्टि करना, बनाना, निर्माण करना। अर्थात उपसर्ग का अर्थ है पास में बैठकर दूसरे नया अर्थ वाला शब्द बनाना। जैसे एक शब्द है हार। हार माने हार जाना, और हार का अर्थ होता है जो गले में पहना जाता है। लेकिन इसके पहले अगर आपने प्र लगा दिया तो हो जाता है प्रहार, जिसका अर्थ होता है मारना। तो हार में जो प्र उपसर्ग है ये विशेष अर्थ को ध्वनित करता है, विशेष अर्थ को प्रकट करता है। संस्कृत में उपसर्ग जो है उन्नीस हैं और हिंदी में दस हैं और उर्दू में बारह उपसर्ग हैं। इसी प्रकार से प्रत्यय क्या है? वास्तव में शब्दों के बाद जो अक्षर या अक्षर समूह लगाया जाता है उसे प्रत्यय कहते हैं। यह अंत में लगता है। उपसर्ग पहले लगता है प्रारंभ में, और प्रत्यय अंत में लगता है और विशेष अर्थ प्रकट करता है। प्रति का अर्थ है साथ।
परंतु बाद में है अय, जिसका अर्थ है चलने वाला। प्रत्यय एक अधिकारी शब्दांश है, जो शब्दों के बाद जोड़े जाते हैं। जैसे आपकी पुस्तक में ई, इन, आइन ये प्रत्यय दिए हुए हैं। अब इनसे आपको शब्द बनाना है तो उनसे बनने वाले शब्द होंगे जैसे ई से ई जो प्रत्यय बनेगा, जैसे लड़की, धमकी, हंसी। और इन प्रत्यय माने शब्द के अंत में लगा तो उसका अर्थ बदल जाता है। जैसे मालकिन, इन, लुहारिन, इसमें भी इन है, पुजारिन, इसमें भी इन लगा हुआ है आदि। ऐसे अनेक शब्द आप बना सकते हैं। फिर है आइन। आइन में जैसे है पंडिताइन, ठकुराइन, पंडाइन। तो इस तरह से अनेक शब्द आप प्रत्यय के बना सकते हैं। तो हमारे ख्याल से उपसर्ग और प्रत्यय आपकी समझ में पूरी तरह से आ गए हैं।